कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
इन्वायरमेंट की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। कल हम जड़ को समझ रहे थे जो पौधे का एक महत्वपूर्ण भाग था। आज हम तने को समझेंगे। तना और जड़ में एक जो मुख्य अंतर होता है वो ये होता है कि जड़ मूलांकुर से विकसित होता है, जबकि हमारा जो तना होता है तना प्रांकुर से विकसित होता है। डिटेल में चीजों को समझेंगे, साथ ही ये समझेंगे कि जो तना होता है वो कैसे मिट्टी के विपरीत, अर्थात आप हमने क्या देखा था, जो जड़ होता है वो सूर्य के विपरीत जमीन पर वृद्धि करता है, जबकि आपका जो तना होता है वो जमीन के विपरीत सूर्य की प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। एक एक करके चीजों को समझेंगे। बात करते हैं तना। तना पौधे का कौन सा भाग है? यह तने का वह भाग है जो कि भूमि एवं जल के विपरीत, क्या लिखा हुआ है, भूमि एवं जल के विपरीत। इसको समझने का प्रयास करेंगे। क्या लिखा है, ये क्या है आपका भूमि है, ठीक है, क्योंकि जड़ जो होता है वो हमेशा भूमि की ओर ही वृद्धि करता है, लेकिन ये क्या करता है, सूर्य के प्रकाश की ओर वृद्धि नहीं करता है। कल हमने देखा था कि यही कारण है कि जो जड़ होता है वो भूमि के अंदर विकास करता है, इसीलिए इसका रंग क्या होता है, भूरा और सफेद होता है। तो हमने ये भी देखा था कि ये फोटोट्रॉप मतलब नो नहीं होता है, जबकि आपका जो तना होता है, अगर हम फोटोट्रॉप की बात करें तो ये यस में होता है। यस का मतलब क्या है? यस का मतलब ये है कि जी हाँ, ये सूर्य की प्रकाश की ओर क्या करता है, ग्रोथ करता है, लेकिन तना सूर्य की प्रकाश की ओर ग्रोथ ना करके क्या करता है, जमीन की ओर ग्रोथ करता है। तो ये कुछ बेसिक बातें हम कल देख चुके थे। जो भी स्टूडेंट्स कल की कक्षा नहीं देखे हैं वो कल की कक्षा एक बार देख लें ताकि आपको चीजें अच्छे से क्लियर हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो तना पौधे का वह भाग है जो भूमि एवं जल के विपरीत तथा प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। ये पहला पॉइंट हो गया, क्लियर हुआ। तना क्या होता है? तना भूमि एवं जल के विपरीत प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट हमने ये पढ़ा था कि ये प्रांकुर से विकसित होता है। हमने देखा था कि ये क्या है, कोई बीज है, ठीक है। अगर कोई बीज क्या होती है, नीचे की ओर बढ़ रही है तो ये जड़ का निर्माण करेगी, लेकिन अगर ये ऊपर बढ़ रही है तो ये तने का निर्माण करेगी। इमेज के थ्रू हम लोग अच्छे से देखेंगे, यहाँ पहले चीजों को समझने का प्रयास करिएगा। तो ये प्रांकुर से विकसित होती है और शाखाओं, पत्तियों, फूल और फल का रूप धारण करती है। कैसे, ऐसे समझेंगे कि ये क्या हुआ, तना बना हमारा, ठीक है। अब इस तने से क्या निकल रही है, अनेक शाखाएं निकल रही हैं। इसी शाखाएं से क्या निकलती हैं, आपकी पत्तियां निकलती हैं, और इन्हीं पत्तियों में फिर क्या आता है, फूल आता है। फूल से फल का निर्माण होता है, फल में बीज बनते हैं, फिर बीज क्या होते हैं, वही टूटते फूटते हैं, फिर यही सर्कल चलता रहता है। ये सभी चीजों को हम समझने का प्रयास करेंगे। आगे बढ़ते हैं, इमेज के थ्रू समझेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तने की विशेषताओं की, तो हमने अभी ही देखा कि जो तना होता है, तना जियोट्रॉप नहीं होता है। नहीं का मतलब क्या है आपका, नहीं का मतलब ये है कि जियोट्रॉप। सबसे पहले इसका अर्थ समझेंगे, जियो, जियोट्रॉप। तो जियो का मतलब होता है, ऐसे समझ सकते हैं, जियो का मतलब जा से जियो, जा से जमीन। तो जियोट्रॉप नहीं होता है, मीन्स ये जमीन और जल की ओर विकास नहीं करता है। ये सूर्य की रोशनी जहाँ होती है, जहाँ वायु होती है, वहां पर ग्रोथ करता है। हम क्या होते हैं, हम मिट्टी के ऊपर चल रहे हैं, अगर हम, लेकिन ये जो जड़ होते हैं वो मिट्टी के नीचे होते हैं और जो तना होता है वो मिट्टी के ऊपर होता है। एग्जैक्टली इसीलिए ये क्या होता है, ये फोटोट्रॉप होता है, ना कि जियोट्रॉप। अगर आपसे बोले जियोट्रॉप मीन्स जमीन, जियोट्रॉप का मतलब ये समझ लीजिएगा जमीन। तो क्या हमारा तना जमीन की ओर ग्रोथ कर रहा है, ये दिख रहा है आपको, ये, ये हवा में है या जमीन में है ये तना, बताइए। तो ये क्या है, हवा में है। किसकी ओर विकास कर रहा है, सूर्य की रोशनी की ओर विकास कर रहा है। तो एग्जैक्टली ये जियोट्रॉप नहीं होगा, लेकिन ये फोटोट्रॉप होगा। फोटो मतलब सूर्य के किरण से ही है, इसीलिए ये फोटोट्रॉप होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना, जियोट्रॉप नहीं, फोटोट्रॉप यस। अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो हमने देखा कि क्या होता है, ये प्रांकुर से विकसित होता है। ये कोई बीज है और यहाँ से क्या निकल रहा है, पौधे का निर्माण हो रहा है। किस रूप में, तने के रूप में, वो भी किस उसमें से, तो प्रांकुर से। स्पेशल फीचर्स की हम बात करें तो इसमें लिखा है नोड और इंटरनोड। इसमें क्या पाई जाती है, गांठें पाई जाती हैं। आप लोग कभी नोटिस करिएगा कि अगर कोई तना है, ऐसे कोई तना रहता है तो आप देखिएगा सबसे पहले उसमें गांठ बना रहता है, उसी से क्या निकलती हैं और आपकी शाखाएं निकलती, जहां जहां गांठ होता है वहीं वहीं से शाखाएं निकलती हैं। इसको ध्यान से देखिएगा, इस ड्राइंग को, इस पौधे को, ये देखिए यहाँ से एक गांठ बना हुआ है, यहीं से आपका क्या निकला है, एक पौधा निकला है। पौधा मीन्स आपका शाखा निकला है, यहाँ पर भी आपका डॉट, यहाँ पर भी आपका डॉट, तो इससे क्या निकल रहा है आपका, शाखाएं निकल रही हैं। तो तने की सबसे बड़ी विशेषता क्या है, तने की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि इसमें गांठ पाया जाता है, नोड पाया जाता है। क्या जड़ में ऐसा होता है? नहीं, जड़ में ऐसा कदापि नहीं होता है। तो ये स्पेशल अंतर है, ये दोनों में क्या है, एक विशेष अंतर देखा जाता है। नोड, जहां जहां आपको गांठें दिखेंगी समझ जाना वो क्या है, आपका तना है। अब देखिए हम बात कर रहे थे किसकी, प्रांकुर और प्रांकुर प्लस हम किसकी बात कर रहे थे, मूलांकुर। क्या अंतर है दोनों में? तो दोनों में अंतर ये है कि जो प्रांकुर होता है, प्रांकुर से किसका निर्माण होता है, तने का निर्माण होता है, और मूलांकुर से किसका निर्माण होता है, मूलांकुर से आपके जड़ का निर्माण होता है। क्लियर हुआ? ये हुआ। ये आपका क्या मान लेते हैं, ऐसी कोई चीज है जिसे हम नहीं जानते हैं, लेकिन अगर हमें इतना बस पता है कि ऐसी कोई चीज जिससे अगर कोई चीज नीचे की ओर बढ़ रही है तो वो क्या बनेगा, जड़ बनेगा, लेकिन अगर इससे ही कोई चीज ऊपर की ओर बढ़ रही है तो वो क्या बनेगा, आपका तना बढ़ेगा। बस हमें इतना पता है और कुछ भी नहीं पता हमें कि ये क्या होता है, हमें कुछ भी नहीं पता। हमें बस इतना पता है कि ये इतना बड़ा कोई मिट्टी है, जमीन है, जमीन के अंदर कोई जा रहा है तो वो क्या बनेगा, जड़ बनेगा, और जमीन के ऊपर जो जा रहा है वो तना बनेगा। ये क्या बन गया आपका, तने का रूप बन गया। इससे कुछ शाखाएं निकली, शाखाएं से क्या निकली, पत्तियां निकली। ये और थोड़ा बड़ा हुआ तो क्या निकला, शाखा, शाखा से पत्तियां, पत्तियां से आपके क्या निकल रही है, फूल निकल रही है, और यही फूल बाद में क्या बनेगी, फल बनेगी, अगर वो फल देने वाला पौधा होगा तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने ये भी देखा था कि जड़ का रंग क्या होता है, सफेद होता है। अच्छा ये बताइए, आप लोगों के लिए एक सवाल है, आपको कमेंट करना है, जड़ का कौन सा हिस्सा, जड़ का कौन सा हिस्सा मिट्टी को खोदने का काम करता है, ये आपको कमेंट करना है। ये सबसे बेस्ट इमेज है ये बताने के लिए कि ये तना है। अब ये आप देख रहे हैं ना, देखिए ये जमीन के ऊपर है, इसके नीचे क्या है आपका, जमीन है। यहाँ पर क्या होता है, जमीन होता है। लेकिन ये वाला जो हिस्सा है ये क्या है आपका, तना है। ये जितना आप देख रहे हैं ना, इसमें नोड पाया जाता है, गांठ, जहां जहां गांठ होगा वहीं से नई शाखाएं निकलेगी। ये यहाँ यहाँ क्या है, गांठ है, यहाँ पर भी गांठ था तो यहाँ से शाखा, यहाँ पर गांठ था तो यहाँ से शाखा, यहाँ पर गांठ था तो यहाँ से शाखा, ठीक है। यही तने से क्या निकल रही है, अनेक शाखाएं निकल रही हैं, और शाखाओं में क्या लग रही है, पत्तियां लग रही हैं, फिर फूल लगेंगी, फिर फल बनेगी। तो इस तरह क्या है, प्रोसेस चलता रहता है।
और ये क्या है, अंतर है। याद रखिएगा दोनों में क्या है, एक ऐसे तरह फैलने वाला संरचना आपको दिख रहा है। अगर ये संरचना जमीन के अंदर हो तो ये क्या होगा, ये आपका रूट कहलाएगा, ये आपका जड़ कहलाएगा। लेकिन यही संरचना जस्ट ऊपर में दिखे, मतलब ये देखिए यही संरचना अगर जमीन में हो तो जड़, और यही संरचना अगर आपका क्या हो ऊपर हो तो तना। तो ये संरचना जमीन में था इसलिए हमें इसने हमने इसको क्या कहा, रूट कहा। और यही अगर ऊपर होता, जैसे ये, ये ऊपर बना हुआ है ना, जो पत्तियों से ढका हुआ है पूरा, इसका शाखा है तना, तो ये क्या आपका तना हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगर हम स्टेप स्टेम टाइप की बात करें, अगर हम तने के प्रकार की बात करें तो ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। कैसे? सबसे पहले जो तने होते हैं, मैंने आपको बताया था कि तना का जो विशेष कह सकते हैं विशेष क्वालिटी होता है, तना क्या होता है, हमेशा सूर्य के प्रकाश की ओर विकसित होता है, विकास करता है, जमीन में नहीं। लेकिन हर जगह अपवाद मिलते हैं। जैसे हम साइंस में पढ़ते हैं कि क्या होता है, सभी धातुएं ठोस होते हैं केवल पारा को छोड़कर, तो हर जगह अपवाद होते हैं। तो निश्चित रूप से तने में भी क्या है, एक अपवाद है आपका, एक है आपका भूमिगत तना। क्या होता है कि जैसे हमने देखा था जड़ में भोजन संचय करने के कारण कुछ जो जड़ होते हैं वो फूल जाते हैं, ठीक वैसे ही तने भी होते हैं। कुछ तने ऐसे होते हैं जो जमीन में फूल जाते हैं, कुछ शेप्स का रूप ले लेते हैं, जमीन के अंदर जाते हैं। तो ये जमीन के अंदर जो चले जाते हैं ना, उसे ही हम क्या कहते हैं, भूमिगत तना या अंडरग्राउंड स्टेम्स कहते हैं। क्लियर हुआ? अगर हम बात करें दूसरा वायवी तना होता है। वायवी तना क्या होता है, आमतौर पर आसपास जितने भी पेड़ पौधों को देख रहे हैं, चाहे वो आम हो, आपका आ, कह सकते हैं जामुन हो, पपीता हो, बरगद हो, पीपल हो, नीम हो, ये सभी वायवी तना है, क्योंकि इनकी जो तना है, शाखाएं हैं, ये क्या है, हवा में है। ये किसका एग्जाम्पल है आपका, ये वायवी तना का एग्जाम्पल है। ये किसका एग्जाम्पल है आपके, वायवी तना का एग्जाम्पल है। लेकिन हम क्या पढ़ रहे हैं, हम देख रहे हैं, अगर हम बात करें भूमिगत तना तो जो भूमि के अंदर होगा, भूमि का एग्जाम्पल क्या होगा, ऐसे तने। अच्छा, एक अंतर आप लोग और पाओगे, दोनों में अंतर, क्योंकि जड़ में भी जड़ जो होते हैं वो भी जमीन में जाकर फूल जाते हैं और तने भी जमीन में जाकर फूल जाते हैं, लेकिन दोनों में एक बेसिक अंतर याद रखिएगा, अगर जड़ वाला कोई हिस्सा फूल रहा है जमीन के अंदर तो वो क्या होगा, चौखीदार होगा, नीचे में क्या होगा, हमेशा नोक होगा, चाहे वो जैसे भी होगा पर उसमें क्या होगा, नोक होगा। ठीक है, जैसे ये वाला स्ट्रक्चर, कोई सब कितना भी गोल बना पर ये नोक होगा। चुकंदर, हमको क्या लगता है कि चुकंदर गोल है तो वो तना होगा, लेकिन नहीं, वो नीचे उसका क्या रहता है, चोख जैसा बना रहता है, चौखी टाइप का, तो वो क्या है, जड़ है। लेकिन अगर वही क्या हो, गोल हो, नीचे गोल हो लेकिन ऊपर ऐसे हो, तो वो क्या होगा, तना होगा। तो यही दोनों में फर्क है। चलिए टाइप्स को पहले देखते हैं। सब एरियल स्टेम, अर्धवायवी तना, मतलब जो आधा वायु में हो और आधा जमीन में हो, उसे ही हम क्या कहते हैं, अर्धवायवी तना कहते हैं। आगे बढ़ेंगे।
भूमिगत तना, सबसे पहले हम समझेंगे भूमिगत तना। बिल्कुल वही बातें कर रहा है कि तने का वह भाग जो सुसुप्त अवस्था में भूमि के अंदर रहता है भूमिगत तना कहलाता है। The part of the stem which remains underground in the dormant state is called underground stem. तो ये क्या है, क्वालिटीज है किसकी, अंडरग्राउंड स्टेम की, जो जमीन में पाई जाने वाली तने होती हैं, जो भूमिगत तने होती है, उसकी पहली विशेषता होती है कि ये जमीन में शांत अवस्था में पड़े रहते हैं, ठीक, और भूमि में रहते हैं। कुछ पौधों में भूमिगत तने भोजन के संचय का कार्य करते हैं, ठीक है। तने के बहुत सारे कार्य होते हैं, लेकिन एक कार्य क्या है, भोजन का संचय करना। तो भोजन का संचय कहाँ से कर रहे हैं लोग, जमीन से कर रहे हैं, तभी तो ये भूमिगत तने कहला रहे हैं। आगे बढ़ेंगे। इन तनों में पर्व संधियां, पर्व कलिकाएं एवं शल्क पत्र उपस्थित होता है। निश्चित रूप से हम जड़ में जब चीजें मौजूद होगी तो इसमें भी मौजूद होती हैं। उदाहरण के लिए हल्दी, अदरक, प्याज, लहसुन, आप लोग जो इसमें परत देखते हो ना, ये सब उन्हीं का नाम ले रहा है। पर्व संधियां, पर्ण कलिकाएं, शल्क पत्र, ये उसी की बात करें जो एक एक परत आप लोगों को दिखता है। चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले अदरक की। अब अदरक कैसे तना है, तो देखिए कहीं पर भी इसका कोई नोक चोक बना है क्या, नहीं, बल्कि ये जड़ है। ये वाला जो एरिया आप लोगों को दिख रहा है ये सब जड़ है, लेकिन ये वाला जो एरिया ऐसे दिख रहा है जो, ये क्या है आपका तना है। तो ऐसा तो स्ट्रक्चर नहीं है इसका कि ये ऐसे हो या ऐसे हो, ऐसे स्ट्रक्चर तो नहीं है, ये टेढ़ंग बेड़ंग जैसे भी है ऐसे इस तरह, कहीं पर गोल मोल नहीं है, इसीलिए क्या है, ये तना है। हल्दी का भी वही हाल है, ये भी ऐसे ही स्ट्रक्चर में बना है, टेढ़ंग बेड़ंग इस तरह से, ठीक, लेकिन ये कहीं पर गोल नहीं है। हल्दी इसका एग्जाम्पल है। अगला आगे बढ़ेंगे हम, आलू। ये देखिए ये तना का कहीं पर इसमें नोक है क्या, नहीं है, हर तरह से ये गोल है। तो ये किसको दर्शा रहा है, तने के एग्जाम्पल को दर्शा रहा है। लेकिन ये अगर यही जड़ होता तो ये क्या होता, नीचे नोक टाइप का कुछ होता, चौखी टाइप का। एग्जैक्टली लहसुन का भी वही हाल है। यहाँ से तो चलिए आपका वो निकलता है भाजी जैसा, ये वाला एरिया, ठीक है, यहाँ से काटते हैं, लेकिन इसमें ऐसी संरचना नहीं होती है। तो ये भी क्या होता है आपका, तना होता है। इसमें भी नोक कहाँ है, ये भी नोक नहीं है, गोल है ये भी अपने आप में। ये ये कोई नोक थोड़ी ना है, ये भी शेप है, गोल है। प्याज की हम बात करें तो प्याज का भी वही हाल है, ठीक। ये देखिए गोल है, यहाँ से, यहाँ से क्या निकलता है, भाजी निकलता है, उल्टा रहता है ये, ठीक, ये गोल नहीं है। लहसुन का भी वही हाल है, यहाँ पर से नहीं, ये नीचे का एरिया, यहाँ पर से जड़ रहती है, ये जड़ रहता है, यहाँ से आपका क्या निकलते हैं, पत्ती जैसा निकलता है। इसको देख लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ऑल ओवर बस हमने ये देखा कि जो जमीन के अंदर इस शेप में होंगी या इस शेप में होंगी या इस शेप में होंगी, ये सभी क्या कहलाएंगे आपके, दोनों सेम हो गए, ऐसे होंगे या या ऐसे होंगे, ये सभी क्या कहलाएंगे आपके, जड़ कहलाएंगे। लेकिन जो क्या होंगे, गोल गोल रहेंगे, टेढ़े मेढ़े इस तरह से रहेंगे, इस तरह से, ये सभी क्या होंगे, तने कहलाएंगे। अगला जो टाइप है वो किसका है, वायवी तना, एरियल स्टेम। तो हमने देखा वायवी तना अधिकतर 90% जो तने होते हैं ना वो वायवी तने ही होते हैं, क्योंकि अगर आप आसपास देखोगे तो सभी क्या होते हैं, कुछ ही होते हैं जो पानी के अंदर होते हैं, जो जमीन के अंदर होते हैं, जो आधा जमीन आधा पानी या आधा जमीन आधा हवा में रहते हैं। लेकिन मैक्सिमम जो पौधे होते हैं उसके तना जो होते हैं वो वायवी तना होते हैं, वो वायु में पाए जाते हैं। तो ये क्या होती है, इसकी विशेष योग्यता होती है। ऐसे तने जो भूमि के ऊपरी भाग में स्थित होते हैं क्या कहलाते हैं, वायवीय तने कहलाते हैं। और भूमिगत तने किसे कहते हैं, जो भूमि में स्थित हो वो भूमिगत तने, और वायवीय तने जो आपके क्या हो, भूमि के ऊपरी भाग में स्थित हो। क्योंकि मिट्टी के ऊपरी भाग में क्या पाया जाता है, वायु पाया जाता है, आप सभी को पता है। इन तनों में शाखाएं, पत्तियां, पर्वसंधियां एवं फूल आदि सभी क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। सारे पार्ट्स हमें देखने को इनमें मिलते हैं। ये सब किसका एग्जाम्पल है, आपकी वायवी तने का एग्जाम्पल है। जैसे आम का पेड़, ये क्या है, जमीन के ऊपर है। आगे बढ़ेंगे, बरगद भी क्या है, वायवी तना का एक एग्जाम्पल है। जामुन का पेड़, मैंने कहा ना कि 95% वायवी तने होते हैं, बाकी के क्या होते हैं आपके 2.5% डिफरेंट डिफरेंट तरह के होते हैं, या ये कह सकते हैं कि मैक्सिमम जितना भी आप आसपास देख रहे हैं वो सभी क्या होंगे, आपके वायवी तने होंगे। नीम का भी पेड़ किसका है, आपके वायवी तने का एग्जाम्पल है। अब बात करते हैं अर्धवायवी तना, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है सब एरियल स्टेम, जो आधा क्या हो, हवा में हो और आधा या तो पानी में होगा या तो भूमि में होगा। ठीक, जब किसी तने का आंशिक भाग भूमि में और शेष भाग वायु में होता है तब ऐसे तने को अर्धवायवी तने कहते हैं। ना तो ये पूरी तरह से वायवी होगा, ना तो ये पूरी तरह से क्या होगा, भूमिगत होगा। तो ये इसकी सबसे बड़ी क्या है, विशेषता है। ना तो मैं पूरी तरह से वायु में रहूंगा, ना तो पूरी तरीके से मैं जमीन में रहूंगा, इसीलिए मैं अर्धवायवी तना कहलाऊंगा। तो ये इसकी क्या है, विशेषता है। तो क्या होता है ये ग्राउंड एंड आपके जो कह सकते हैं एयर पार्ट में दोनों में रहता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, सब एरियल स्टेम।
इसका एग्जाम्पल क्या है? घास। घास एक, आप देखेंगे घास का आधा से ज्यादा भाग क्या होता है, जैसे कोई घास है, ठीक है, ये इतना लंबा कोई घास है, इसका आधा भाग क्या होता है, जमीन के अंदर होता है। ये मान सकते हैं हम क्या है, ये आपका जमीन है, जमीन का कलर थोड़ा सा ऐसे रख देते हैं हम, ये क्या है आपका जमीन है, ठीक। आधा भाग क्या है, जमीन है जो पानी से ढका हुआ है, जिसे हम देख नहीं पा रहे हैं, और आधा भाग क्या है आपका, ये घास है। तो इसी कारण इसे हम क्या कहते हैं, अर्धवायवी तना कहते हैं। इसके अलावा वाटर आपका क्या लिखा है, ये वाटर हाइसिंथ, जलकुंभी, जिसे हम क्या कहते हैं, जलकुंभी। जो जलकुंभी भी होता है ना, उसका भी क्या होता है, आधा तना जमीन में और आधा बाहर होता है। आप लोग देख सकते हैं। तो ये क्या है, आधा ऊपर में है और आधा नीचे में है। यही कारण है कि इसे हम क्या कहते हैं, अर्धवायवी तना कहते हैं। तो एग्जाम्पल भी आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। तो तना हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। हमने देखा कि तना भी जड़ की तरह एक महत्वपूर्ण भाग होता है। अगर जड़ आपको आधार प्रदान करता है, अगर वो किसी पौधे को क्या करता है, यांत्रिक सहारा देता है, तो बाकी सब काम कौन संभालता है, आपका तना संभालता है। तने के तने से ही क्या होता है, बाकी सब पौधों के अगले भाग का निर्माण होता है। तो ये थी तने की विशेषता। तना जो होता है वो प्रांकुर से विकसित होता है। तने के तीन प्रकार होते हैं, भूमिगत तना, दूसरा वायवी तना और तीसरा है आपका अर्धवायवी तना। हमने एग्जाम्पल को भी समझा कि आपका जो अर्धवायवी तना है उसका एग्जाम्पल क्या था, जलकुंभी और घास। जो वायवी तना है वो क्या होता है, हमारे आसपास जितने भी पेड़ पौधे, चाहे वो नीम हो, पीपल हो, आम हो, आपका बरगद हो, चाहे आपका जामुन हो, ये सभी क्या है आपके वायवी तने हैं। अगर हम भूमिगत तने की बात करें तो आपका लहसुन हो गया, प्याज हो गया, और क्या हमने देखा अदरक हो गया, आपका लहसुन हो गया और हल्दी, ये सभी क्या है आपके भूमिगत तने हैं, भूमि में आने वाले तने हैं। तो ये सब चीजों को हमने बहुत अच्छे से समझा। अब हम बात करते हैं किसकी, पत्ती की। क्योंकि पत्ती क्या होती है, हरी होती है। किसके कारण हरी होती है, ये क्लोरोफिल के कारण हरी होती है। ये भी अपनी विशेष भूमिका अदा करती है, प्रकाश संश्लेषण में इसका विशेष क्या होता है, भूमिका होता है। तो ये सब चीजों को हम समझेंगे। चलिए अगर हम पत्ती की बात करें तो ये भी क्या है, तने और जड़ की तरह पौधे का एक प्रमुख भाग है, प्रमुख हिस्सा है। तने तथा शाखाओं की पर्व संधियों से क्या होता है, ये निकलता है। याद रखना है आप लोगों को, आपका जो पत्ती है वो कहाँ से निकलता है, तो आप लोग इजी वर्ड पर अगर बोलो तो याद रखिएगा, तने और जो आपकी शाखाएं होती हैं उनके बीच आप देख सकते हैं ये क्या है आपका तना है, फिर यहाँ से क्या है शाखा निकल रहा है, तो यहीं से क्या निकलेगा, आपकी पत्तियां निकलेंगी। ठीक, ये चीज ध्यान रखना। पर्व संधियां, ये दो वर्ड को याद रखना है, तने और शाखाओं की पर्व संधियों से किसका निर्माण होता है, आपकी पत्तियों का निर्माण होता है। चलिए पत्तियों का हरा रंग किसके कारण होता है? तो ये क्लोरोफिल के कारण ही पत्तियों का रंग क्या होता है? ग्रीन होता है, हरा होता है, जिसके कारण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है। पत्तियों का हरा रंग उसमें उपस्थित आपके पर्णहरित क्लोरोफिल के कारण होता है, जिससे ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कंप्लीट करती हैं। क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम प्रकाश संश्लेषण की भी क्रिया को पिछली कक्षा में देख चुके हैं, जो नहीं देखे हैं वो एक बार जरूर देख लेंगे। आकार की दृष्टि से पत्ती के तीन भाग होते हैं। शेप्स के आधार पर हम बात करें तो शेप्स के आधार पर जो लीफ होती है उसके तीन टाइप्स होते हैं। कौन-कौन से? सबसे पहले पर्णाधार। पर्णाधार मतलब लीफ बेस। ये क्या होता है? लीफ का बेस होता है। जैसे मान लीजिए ये क्या है, आपकी कोई पत्ती है, ठीक, ऐसे हम मान लेते हैं पत्ती है, तो ये जो पत्ती जहां से जुड़ी होती है ना उसे हम क्या कहते हैं? लीफ बेस कहते हैं। नेक्स्ट है पर्णवृंत। पर्णवृंत भी बहुत ज्यादा एग्जाम इंपॉर्टेंट होता है। पर्णवृंत पौधे का, पत्ती का एक ऐसा प्रकार होता है जिसके माध्यम से क्या होता है, पत्ती का इंप्रूवमेंट होता है, विकास होता है। कैसे होता है इमेज से समझेंगे। उसके बाद आता है आपका पर्ण फलक। तो ये सभी क्या है, पत्ती के टाइप्स हैं। तो इसे इमेज के द्वारा एक बार आप लोग देखेंगे। यहाँ पर लिखा है आपका सबसे पहले लीफ बेस की हम बात करें तो हमने देखा कि जो पत्ती का प्रमुख भाग होता है उसे हम क्या कहते हैं, लीफ बेस कहते हैं। लीफ एपेक्स क्या होता है, तो जैसे पत्ती जो पत्ती का जो ये वाला हिस्सा होता है ना, जो नोक द्वार होती है, जो कह सकते हैं इस तरह से बना हुआ होता है ऐसे, इसे हम क्या कहते हैं, लीफ एपेक्स कहते हैं, जो पतली और चोखीदार होती है। मार्जिन किसे कहते हैं, ये जो एरिया होता है ना साइड साइड का, इसे हम मार्जिन कहते हैं। इमेज के द्वारा समझेंगे तो आपको अच्छे समझ में आएगा। ये सब एरिया क्या कहलाता है आपका, मार्जिन कहलाता है। लीफ एपिक्स, कोई भी पत्ती हो, चाहे वो इस संरचना की हो, ये वाला एरिया लीफ एपिक्स कहलाएगा, चाहे वो गोल हो, ये वाला एरिया उसका लीफ एपिक्स कहलाएगा। मतलब ऊपर का जो कोन होता है वो लीफ एपिक्स कहलाता है। अब एक एक करके हम समझेंगे। जैसे हमने देखा लीफ बेस को पढ़ा, तो लीफ बेस क्या होता है आपका, यही वाला एरिया जहां से क्या होती है आपकी पत्ती जुड़ी रहती है। पर्णाधार जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं, पर्णाधार। पर्णाधार की हम बात करें तो यह पत्ती का सबसे निचला भाग होता है जिसकी सहायता से पत्तियां तने से जुड़ी रहती हैं। ये क्या है, पत्ती का सबसे निचला भाग है, ये वाला एरिया, ये सबसे निचला भाग है, इसे लीफ बेस कहते हैं। और सबसे बाहरी और ये वाला जो भाग होता है इसे हम क्या कहते हैं, लीफ एपिक्स कहते हैं। और जो साइड साइड में होता है इसे हम क्या कहते हैं, मार्जिन कहते हैं। और इन सभी को, इनको मिलाकर ही ये क्या बनता है, लेमिना बनता है। ये आप लोग आगे देखेंगे।
इसके आधारी भाग से निकली दो पार्श्व पत्तियां अनुपर्ण कहलाती हैं। एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेता है, वैसे तो आप लोग सी टेट का या किसी भी स्टेट टेट का एग्जाम दें तो अगर आपसे वहाँ पर्यावरण पूछ रहा है, प्लांट्स का टॉपिक है, तो बहुत सफिशिएंट है जितना आप लोग पढ़ रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं। चना, मटर, आम में आदि में पर्णाधार मोटा होता है। अब पर्णाधार क्या होता है? पर्णाधार इमेज से समझिएगा, यहाँ देखिएगा, जहां से आपकी जो पत्तियां होती है ना जुड़ी होती है, उसे हम क्या कहते हैं? पर्णाधार। ये वाला जो एरिया है ये क्या कहलाता है? पर्णाधार। ये, ये देखिए, ये क्या होता है? मोटा होता है। ये क्या है? पर्णाधार। अगर हम पर्णवृंत की बात करें, पेटियोल की बात करें, तो ये क्या होता है? ये पत्तियों में डंठल नुमा होता है, जिसे डंठल नुमा संरचना होता है जो पर्ण फलक को तने से जोड़ती है। ये है, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया क्या कहलाता है? पेटियोल कहलाता है। और इसके जस्ट नीचे वाला हम एरिया क्या कहलाता है? लीफ बेस कहलाता है, जो हम अभी देखे थे। जिन पत्तियों में ये उपस्थित होता है उन्हें संवृंत कहा जाता है। ये ध्यान रखना है आपको। उदाहरण आम और पीपल। चलिए, हमने पत्तियों का तीन भाग देखा, कौन कौन सा? सबसे पहले हम लोग लीफ बेस देखे, फिर पेटियोल देखे, अब लेमिना। अब दोनों तीनों में अंतर क्या है? जैसे मान लीजिए ये आपका कोई पत्ती है, अच्छा ये इमेज दिया, यहाँ समझेंगे, ये आपका क्या है? कोई पत्ती है, क्लियर। पत्ती का जो ये, ये वाला एरिया होगा ना, जहां से पत्ती जुड़ी होती है, पत्ती का ये वाला भाग जहां से पत्ती जुड़ी होती है, जहां पर उसका बेस बना होता है, उसे हम लीफ बेस कहते हैं। और पत्ती के ऊपर वाला भाग को हम पेटियोल कहते हैं, और ये वाली जो एरिया होती है इसे हम क्या कहते हैं? लेमिना कहते हैं। क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे। यह पत्ती का मुख्य भाग, और इन सभी को मिलाकर हम इसे क्या कहते हैं? ब्लेड कहते हैं। यह पत्ती का मुख्य भाग है जिसे ब्लेड कहा जाता है, जो हरा, चपटा एवं विस्तृत भाग होता है। ये सब क्या कहलाता है आपका? ब्लेड कहलाता है। इसका मुख्य कार्य जल तथा भोज्य पदार्थों का परिवहन करना है। किसका काम है? जल एवं भोज्य पदार्थों का संग्रहण, परिवहन करना। आज नया पॉइंट्स पता चला हमें, किसमें? आपके एक पौधे का एक नया काम पता चला, जो कौन करता है? पत्ती करता है। पत्ती क्या काम करता है? तो ये जल तथा भोज्य पदार्थों का परिवहन करता है, ट्रांसफर करता है। अगर हम बात करें लीफ के प्रकार की, तो लीफ दो प्रकार के होते हैं, एक तो सरल पत्ती, दूसरा संयुक्त पत्ती, सिंपल लीफ और एक कंपाउंड लीफ। क्या होता है दोनों में? तो अगर हम बात करें सरल लीफ की, तो इसमें जो आपका सिरा होगा ना, वो सिंपल होगा, समांतर होगा। यहां से समझेंगे हम। अब ये क्या है आपका? कोई पत्ती है। ये सब क्या है? आपकी सिरा है।
ये वाला जो ये मेन सिरा है, ये इसमें जो सिरा होंगी वो एकदम समानांतर होंगी, ठीक। ये क्या होगा, समानांतर होगा। तो इसे हम क्या कहते हैं, सरल पत्ती कहते हैं, क्योंकि इसका स्ट्रक्चर इजी होता है, सरल होता है। वह पत्ती जिसका फलक अधिक हो और यदि कहीं कहीं पर कटा भी हो। अच्छा, सरल पत्ती और संयुक्त पत्ती में एक अंतर ये भी है कि जो आपकी सरल पत्तियां होती है ना, वो एकदम सीधा सीधा होती है, एकदम सीधा सीधा, कहीं से भी कोई कटा फिटा नहीं होती। अगर कटेंगी भी ना तो इस तरह से इतना अंदर में जाके नहीं कटेंगी। लेकिन जो संयुक्त पत्ती होती है ना, वो ऐसे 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 करके इसका क्या बना होता है, ऐसे करके शेप बना होता है। तो ये संयुक्त पत्ती होती है। लेकिन ये वाली जो पत्ती है ये क्या है आपकी, सरल पत्ती है। तो कटाव कभी कभी मध्य सिरा या पत्रवृंत तक नहीं पहुंचता है, सरल पत्ती कहलाती है, जैसे आम की पत्ती। क्लियर हुआ? हम बात कर रहे थे संयुक्त पत्ती, तो संयुक्त पत्ती क्या होता है, कटा पिटा होता है। ये आपका नीम इसका क्या है, बेस्ट एग्जाम्पल है। आप गुलाब का भी पत्ती देखेंगे तो वो भी क्या होता है, संयुक्त पत्ती होता है। वह पत्ती जिसका पत्र फलक का कटाव कई स्थानों पर फलक की मध्य सिरा या फलक के आधार तक पहुंच जाता है तथा जिसके फलस्वरूप फलक अनेक छोटे छोटे खंडों में बट जाता है, संयुक्त पत्ती कहलाता है। ये क्या कहलाता है, ये फलक कहलाता है। अगर ये कट जाता है, इस तरह से शेप बनाता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, संयुक्त पत्ती कहते हैं। आप लोग ये इस नोक भाग को क्या पढ़ रहे थे, ये आप लोगों को भी कमेंट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिराओं के आधार पर पत्तियों का प्रकार। अब सिराओं के आधार पर याद रखिएगा, सिराओं के आधार पर पत्तियों के दो प्रकार होते हैं। एक तो समांतर सिरा विन्यास होता है और एक होता है आपका जालीदार सिरा विन्यास। आगे बढ़ने से पहले हम एक इमेज से समझेंगे। समांतर सिरा विन्यास की हम बात करें तो अगर ये जो पत्ती होगी ना, उसमें जो सिरा होंगी ऐसे बस सिंपल सा होगा, समानांतर होगा। ये क्या होता है, समांतर सिरा विन्यास होता है। अगर हम जालिका सिरा विन्यास की बात करें तो इसमें जो पत्ती होगा उसकी सिरा क्या होंगी, जालीदार होंगी। कैसे जालीदार होंगी, ये ऐसे बना, फिर इसमें से कई ऐसे निकल रहे हैं, फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे निकल रहा है, फिर इधर से इधर से निकल रहा है, इधर से इधर, ये ये क्या है, ये जालीदार सिरा विन्यास है। तो ये दोनों में अंतर है। जिसकी सिराएं घनी होती है, ऐसे समझ जाइएगा कि जिसकी सिराएं घनी होती है, जो जाल जैसा बनाती है, उसे हम जाली का क्या कहते हैं, सिरा विन्यास कहते हैं, जाल का सिरा विन्यास। और जो सिंपल सा होता है, समांतर होता है, उसे हम क्या कहते हैं, समांतर सिरा विन्यास कहते हैं। समांतर सिरा विन्यास की हम बात करें तो सिरा विन्यास क्या होता है, इसमें समानांतर होता है। अब ये बोल रहे हैं समांतर सिरा विन्यास मेनली किस पौधों में पाया जाता है, तो एक बीजपत्री पौधों में। अभी एक बीजपत्री पौधा क्या होता है, तो एक बीजपत्री पौधा ऐसा पौधा होता है जिसको बीज को तोड़ने पर ना ये भले दो टुकड़ा हो जाए पर ये अलग कभी नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल आप गेहूं को उठा लीजिए, आप चावल के दाने को उठा लीजिए, आप धान को उठा लीजिए, आप केले को देख लीजिए, तो ये क्या होंगे, आप इनको अलग करने की कोशिश करोगे ना तो टूट जाएंगे, अलग हो जाएंगे, मतलब ये बीज से अलग नहीं होंगे, भले इनका दो टुकड़ा हो जाएगा। लेकिन अगर आप आम का गुठली देखोगे तो आम का गुठली क्या होता है, दो भागों में टूट जाता है, तो वो क्या होता है, द्विबीजपत्री होता है, मतलब दो बीज का परत होता है उसमें, इसलिए उसे हम द्विबीजपत्री कहते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, एक बीज पत्र होता है, केवल एक बीज का परत होता है, इसलिए इसे हम एक बीजपत्री कहते हैं। ये सामान्य भाषा में आप समझ सकते हैं। गेहूं हो, धान हो, गेहूं हो, चाहे आपका धान हो या आपका केला हो, तो ये सभी क्या है, इसके एग्जाम्पल हैं। अब इनका मान लीजिए एक पत्ती आप निकाल के कभी देखिएगा, चावल या गेहूं का, चावल या गेहूं का पत्ती आप निकाल कर देखेंगे तो ये नहीं टूटते हैं, बीज से अलग नहीं होते हैं, भले टुकड़े हो जाते हैं इनके, पर ऐसे अलग नहीं होंगे। लेकिन आप आम का गुठली उठा लोगे तो ऐसे बीज से करोगे तो दोनों अलग हो जाते हैं। ऐसे कई बीज होते हैं, इसके बीज अलग नहीं होते हैं। चलिए अब बात करते हैं जालिकावत शिराविन्यास। कुछ याद ना आए तो ये जाली वर्ड को याद रखिएगा, जिसकी सिराओं में जाली जैसा संरचना हो उसे हम जालिका शिराविन्यास कहते हैं। तो शिराविन्यास क्या होता है, जालीदार होता है, द्विबीजपत्री पौधों में होता है। उदाहरण के लिए जामुन, आम, बरगद, पीपल, इनके बीज को आप उठा के ऐसे कुचोगे तो ये लोग दो भागों में टूट जाएंगे, जबकि बाकी ऐसे नहीं होंगे। इमेज के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे। जैसे ये मान लीजिए जामुन का बीज है, अब जामुन के बीज को कभी दो टुकड़ा करिएगा, ये दो टुकड़ों में हो जाएंगे। ये पत्ती क्या दर्शा रहा है, ये आपका पीपल का पत्ती, इसमें क्या पाया जा रहा है, जालिका शिराविन्यास पाया जाता है। ये देखिए जालीनुमा संरचना पाया जा रहा है इसमें, इस तरह से ये यहाँ से जुड़ा, फिर ये, फिर ये, ये क्या बना रहा है आपका, जाली बना रहा है इस तरह से, फिर ये ऐसे बन रहा है, ऐसे, ये क्या कर रहा है, जाली बना रहा है। किंतु क्या इनमें आपको जाली देखने को मिल रहा है, नहीं, ये सीधा सीधा गए हैं। ये वाला, ये वाला देखिए, ये एकदम सीधा सीधा गया है। तो यही क्या है, इसका फर्क है। इसमें भी क्या है, जाली देखने को मिल रहा है। चलिए हम बात कर रहे हैं एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री। अब आम का गुठली है, आपका गुठली आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे। और जब आप लोग आम खाते हैं तो आम का जो गुठली बनता है, बचता है, अब आम खाएंगे और आम को <laughs> गुठली को कभी कूच कर देखिएगा, दोनों अलग हो जाते हैं। दैट इज द्विबीजपत्री, ठीक। और एक बीजपत्री की बात करें तो आप चावल का एक दाना उठाइएगा और उसको अलग करने की कोशिश करिए तो बीज से कभी अलग नहीं होंगे, भले इस तरह से अलग हो जाएंगे। जैसे ये आपका चावल है तो यहाँ से कभी अलग नहीं होंगे, भले क्या होंगे ये आपसे बीज से टुकड़े हो जाएंगे, पर ये यहाँ से अलग नहीं होंगे। लेकिन अगर ये आम का है और आम को हम अलग करना चाह रहे हैं तो आम क्या होगा, यहाँ से अलग हो जाएगा, ठीक। ऐसे हम परत खोलते हैं तो, लेकिन अगर आप इसे ऐसे करेंगे ना तो ये कूच मतलब टूट जाएगा।
चलिए पत्तियों के आप कार्य की बात करते हैं, क्योंकि कार्य भी अपने आप में क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है। पत्तियों का जो मुख्य कार्य होता है वो क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा पौधों के लिए भोजन का निर्माण करना। सबसे पहला काम क्या है, संश्लेषण। कौन सी संश्लेषण? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। चूंकि पौधे का जो एक भाग होता है पत्ती, वो हरा होता है, हरा होने के कारण इसमें क्लोरोफिल होता है और क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण ही ये क्या करता है, भोजन बनाने का काम करता है। किस प्रक्रिया के द्वारा? तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा। यह जल तथा घुलनशील भोज्य पदार्थों का पत्तियों से स्तंभ तक संचरण में क्या करता है, सहायता करता है, पूरे उसमें करता है, ठीक है। पत्तियों का मुख्य कार्य गैसों का विनिमय करना होता है, जो इनमें उपस्थित संरचना स्टोमेटा के द्वारा होता है। पत्तियों में क्या पाया जाता है, स्टोमेटा पाया जाता है, जो इन कार्यों को संपन्न करता है। पत्तियां कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है, पत्तियां कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करती है तथा ऑक्सीजन को क्या करती है, ये वातावरण में मुक्त करती है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि पत्तियां जो होती हैं, आप लोग पढ़े होंगे, हम लोग पिछले बार देख रहे थे कि पत्तियां प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करती है और ऑक्सीजन को रिलीज करती है, उसे बाहर करती है। मरुस्थल के पौधों में पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि पानी की कमी होती है और यही कारण है कि उनमें पानी की हानि कम होती है और ये अपने आप को कांटों में रूपांतरित कर लेती हैं। तो मरुस्थल के पौधों में पत्तियां कांटों में रूपांतरित होकर जल के वाष्पीकरण को रोककर जल संरक्षण तथा जानवरों से फूलों, फलों और कलियों की रक्षा करती है। निश्चित रूप से जिस पत्ती में क्या होगा, कांटे होंगे, तो जानवरों से क्या, इंसानों से भी उसकी रक्षा हो जाएगी। पत्तियां वाष्पीकरण के द्वारा पौधों से आवश्यकता से अधिक जल को बाहर निकालती हैं। पत्तियों में निर्मित भोजन पौधे के अन्य भागों में जल में धुलित अवस्था में पहुंचता है तथा आवश्यकता से अधिक भोजन को संग्रहित करने का कार्य भी कौन करता है, पत्तियां करती हैं। पत्तियां वाष्पोत्सर्जन की क्रिया करके पौधे की रक्षा सर्दी से पत्तियां गिराकर ऊष्मा को रोकती हैं और पतझड़ में पत्तियां गिराकर जल के वाष्पीकरण को रोककर पौधों में ऊष्मा और जल की मात्रा को बनाए रखती है। एक बार फिर देखेंगे, पत्तियां वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया करती है, फिर पौधों की रक्षा सर्दी में पत्तियों को गिराकर करती है, साथ ही पतझड़ में पत्तियां गिराकर जल के वाष्पीकरण को रोककर पौधों में ऊष्मा और जल की मात्रा को बनाए रखती है। तो ये भी बहुत बड़ा काम ये करती है।
पत्तियां उत्स्वेदन, ट्रांसपिरेशन की क्रिया को क्या करती हैं? नियंत्रित करती हैं। प्रतंतुओं में रूपांतरित होने पर यह कमजोर पौधों को भी मजबूत आधार प्रदान करती है। सब किसके कार्य हैं? पत्तियों के कार्य हैं। तथा आरोहण में मदद करती है। कीट बच्ची पौधों में पिचर, ब्लेडर आदि में यह रूपांतरित होकर प्रोटीन युक्त पोषण में सहायता करती है। तो ये सब काम करती है। काम से उतना क्वेश्चन आपका नहीं आता जितना आपके पार्ट से आता है, आपके कह सकते हैं तने से सवाल आते हैं, और पत्तियों का पूछेगा भी तो भाग पूछेगा, कार्य उतना नहीं पूछता, बस मेन कार्य आपको ध्यान रखना है। कुछ पत्तियां वृद्धि, प्रजनन एवं परागण में सहायता करती है। आपको अच्छे से पता होगा कि परागण और रही बात प्रजनन की बात, तो ये सब कौन करता है? फूल करते हैं। लेकिन कुछ पत्तियां ऐसे भी होती हैं जो ये दोनों काम को करती हैं। आगे बढ़ेंगे, कुछ पत्तियां भोजन संग्रह का भी कार्य करती हैं। मतलब हमने देखा है कि हर जगह क्या होता है, अपवाद होते हैं जो अपने अपने कार्यों को अपने अपने तरीके से निपटाते हैं। पत्तियों का अगर हम रूपांतरण, चूंकि हमने देखा जड़ का भी रूपांतरण होता है, तने का भी रूपांतरण होता है, तो मिट्टियों का भी रूपा, आपकी पत्तियों का भी रूपांतरण होता है, तभी तो वो फूल जाती हैं। तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करें पत्तियों का जो रूपांतरण होता है कई रूपों में होता है। सबसे पहला जो रूपांतरण होता है वो जीरोफाइटिक के रूप में होता है। जीरोफाइटिक का मतलब क्या होता है? जल की कमी। तो जल की कमी होने के कारण क्या होते हैं, पौधे कांटों में बदल जाते हैं, फूल जाते हैं। तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है आपका? कैक्टस और अर्जीमोन। ये क्या है, अर्जीमोन जो है ये भी एक जीरोफाइटिक लीफ का अच्छा एग्जाम्पल है और कैक्टस भी। तो ये क्या है, पानी की कमी के कारण ही फूल जाते हैं। वैसे तो पत्तियां पतली हरी होती है, लेकिन ये लोग क्या होते हैं, फूल जाते हैं और कांटों का निर्माण कर लेते हैं। तो याद रखना है आप लोगों को, जीरोफाइटिक लीफ क्या होते हैं, जीरोफाइटिक लीफ वो लीफ होते हैं जो जल की कमी से रूपांतरित हो जाते हैं, जो मॉडिफाई हो जाते हैं। ये क्या होते हैं, कैक्टस और अर्जीमोन इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है और इन्हीं का ये रूप ले लेते हैं। अब बात करते हैं पिचर प्लांट। ठीक है, उतना टाइम हमने क्या देखा कि पानी की कमी से होने वाला जो रूपांतरण था वो कैक्टस था और आपका अर्जीमोन था। लेकिन साथ ही कुछ पौधे, कुछ पत्तियां ऐसी होती हैं जिनमें नाइट्रोजन की कमी होती है। तो नाइट्रोजन की कमी को पूर्ति करने के लिए ये पत्ती क्या करते हैं, अपना रूप चेंज कर लेते हैं। कैसे चेंज कर लेते हैं, होता क्या है कि आपकी जो पत्तियां होती हैं वो, आप यहाँ पर एक इमेज देख रहे हैं किसका, ये पिचर प्लांट का, घटपर्णी। तो ये क्या करती है, जो भी कुछ कीट भक्षो, कीट का भक्षण करती है, कुछ छोटे छोटे जो होते हैं ना जीव, उनका भक्षण करती है। इसका कारण ये है कि उन कीटों का जो शरीर होता है ना, प्रोटीन से बना होता है, और प्रोटीन क्या होता है, नाइट्रोजन का स्रोत होता है। तो यही कारण है कि इनके द्वारा ये क्या करती है, अपने नाइट्रोजन में पूर्ति करती है, तो इसीलिए ये इस तरह का रूप ले लेती है। हमारा जो प्रकृति है उसमें चेंजेस ऐसे ही नहीं हुआ है, सभी कोई अपने अपने वातावरण के अनुसार ढल जाते हैं, जैसा सिचुएशन आता है वैसे ही ढल जाते हैं, चाहे वो मनुष्य है या पौधे या कोई एनिमल हो। तो ये सब प्रकृति का क्या है, नियम है। तो उसी नियम के आधार पर कुछ पत्तियां पानी की कमी के कारण रूपांतरित हो जाती हैं और कुछ पत्तियां नाइट्रोजन की कमी के कारण रूपांतरित हो जाती हैं। यहाँ ध्यान देखेंगे कि जब पत्तियों में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है और जब जमीन से नाइट्रोजन नहीं मिल पाता है तो पत्तियां कीड़े मकोड़ों के द्वारा उनसे नाइट्रोजन प्राप्त करती है। अब कैसे करती है? तो कीड़े मकोड़ों का शरीर प्रोटीन का बना हुआ होता है और प्रोटीन नाइट्रोजन का एक अच्छा स्रोत होता है। तो ये क्या करती है, कीड़े को अपनी ओर आकर्षित करती है और ढक्कन बंद और फिर निपटा देती है। चलिए, टिंड्रेल, ये क्या होता है, ये स्प्रिंग का रूप धारण कर लेता है। आप कई ऐसे पौधे देखे होंगे जिनमें ऐसे इस तरह का क्या पाया जाता है, स्प्रिंग पाया जाता है। तो ये क्या करते हैं, पौधों को सहारा देते हैं, किसी भी दीवार में चढ़ने के लिए या कहीं भी किसी भी ऊंचाई में चढ़ने के लिए ये पौधे को सहारा देते हैं। आप कई पौधों में इस तरह की लताएं देखते होंगे जो अपने आप में क्या है, महत्वपूर्ण है। चलिए, थैंक यू. आज हमने क्या देखा, आज हम तने को समझे और पत्तियों को समझे, जो अपने आप में क्या था, एक महत्वपूर्ण था। साथ ही कल हम पौधे के एक विशिष्ट पार्ट को समझेंगे जो हमारा क्या होगा, फूल और फल होगा। क्योंकि फल के निर्माण में और जो आपकी प्रजनन की प्रक्रिया होती है पौधों में, उसमें फूल का बहुत ही विशेष योगदान होता है। कैसे सर्कल चलता है, ये सब चीज़ों को हम कल की कक्षा में समझेंगे। कल की कक्षा के बाद आपको समझ में आएगा कि कैसे किसी पौधे का निर्माण एक बीज से प्रारंभ होकर उसका अस्तित्व किसी फल पे खत्म होता है। थैंक यू, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।